गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं सभी? उम्मीद है कि सभी बहुत अच्छे होंगे। Today is twenty six of January और डे है वेंसडे। तो आप सभी को पता है कि ट्वेंटी सिक्स जनवरी को जब हम लोग क्या मनाते हैं, रिपब्लिक डे मनाते हैं, गणतंत्र दिवस मनाते हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी को happy Republic day. तो आज का जो दिन है वो हमारे लिए बहुत ही खास दिन है, क्योंकि आज ही के दिन जो वो हमने 26 जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को जो वो अपना जो संविधान था वो जो वो लागू किया था। संविधान जो वो आज से लागू हो गया था छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी से। हमारा जो देश है वो जो वो एक संप्रभु कंट्री बन चुका था, सोवरेन कंट्री बन चुका था। देखिए, गणतंत्र का मतलब होता है जनता के द्वारा जनता के लिए शासन, ठीक है। इसका जो वो मेन जो भी मतलब होता है वो ये होता है कि अपने जो भी राजनीतिक नेता है, जैसे राष्ट्रपति हो गया, प्रधानमंत्री हो गया, जो भी राजनीतिक नेता होंगे उनको चुनने का जो अधिकार है वो जो वो देश की जनता का होगा। तो इस दिन से जो वो हम लोग जो वो एक गणतंत्र बन गए, एक रिपब्लिक कंट्री जो वो हमारा देश बन गया। तो अगर आपसे कोई पूछे कि इस दिन को जो वो क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे की जो हिस्ट्री है वो जो वो क्या है, तो इसको जानने की थोड़ी सी कोशिश करते हैं। अपना लेक्चर स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हमारे जो भारतीय स्वतंत्रता सेनानी है, जो भी नेता रहे महान, ठीक है, जैसे महात्मा गांधी हुए, भगत सिंह हुए, चंद्रशेखर आजाद हुए, लाला लाजपत राय हुए, सरदार वल्लभ भाई पटेल हुए, लाल बहादुर शास्त्री हुए, तो इन्होंने जो वो आज़ादी के लिए अपनी जान तक जो वो न्यौछावर कर दी। तो इनकी इनको जो वो आज के दिन जो वो याद करना चाहिए। आपको पता है कि हमारे देश के जो पहले राष्ट्रपति थे वो थे राजेंद्र प्रसाद, और हमारे जो देश के पहले प्रधानमंत्री थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो 26 जनवरी को जो वो आपने कैसे याद रखना है, 26 जनवरी के दिन क्या हुआ था? 26 जनवरी 1950 को जो वो हमारा संविधान जो वो लागू हुआ था, ठीक है। तो संविधान लागू हुआ था, तो संविधान को बनने के लिए जो कितना टाइम लगा, तो आप याद रखिए दो वर्ष ग्यारह माह, ठीक है, माह मतलब महीने, मंथ, और अठारह दिन, ठीक है, एटीन डेज जो लगे, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। अगर ऐसे अप्रोक्सीमेट पूछे तो तीन साल के आसपास जो वो तीन साल जो वो लग गए थे, ठीक है, तीन साल जो वो हमारे संविधान को बनने में लगे। आपको जो वो एक बात याद रखनी है यहाँ पे कि ट्वेंटी सिक्स नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को जब हमारा संविधान जो वो बनकर तैयार हो गया था। फिर जो वो इसको छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी अगली साल जो छब्बीस नवंबर था, फिर दिसंबर आया, फिर जो वो जनवरी मतलब कि एक महीना छोड़ के नेक्स्ट ईयर को 1950 को जो वो 26 जनवरी के दिन जो वो हमारा संविधान लागू करने का जो वो निर्णय क्यों लिया गया, ठीक है। इसके पीछे छोटी सी जो वो स्टोरी है उसको आप सुनेंगे तो जो वो आप आपको एक हमारे देश पर जो वो गर्व महसूस होगा, ठीक है। तो क्या स्टोरी है वो, देखिए दिसंबर दिसंबर 1929 की बात है, लाहौर में जो वो एक अधिवेशन हुआ, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो आईएनसी के द्वारा जो वो पंडित पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे उन्होंने जो वो रावी नदी के तट पर जो वो भारतीय स्वतंत्रता का जो वो झंडा फहराया। उस दिन जो वो उन्होंने घोषणा कर दी कि हमें जो वो पूर्ण स्वराज जो वो चाहिए, हमें जो वो डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए। डोमिनियन स्टेटस का मतलब है कि हम लोग जो वो राज तो हम लोग ही करेंगे, लेकिन हमारे ऊपर जो वो कौन बैठा होगा, जो ब्रिटेन की महारानी है, ठीक है, जो रानी है वो बैठी होगी, मतलब कि उसका भी कुछ ना कुछ इन्वॉल्व जो वो यहाँ पे होगा। तो हमें जो वो ऐसा शासन नहीं चाहिए था, इसलिए जो हमें, हमने बोला कि हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, हमें जो वो पूर्ण स्वराज चाहिए। अगर हमें पूर्ण स्वराज चाहिए तो इसकी जो घोषणा की थी वो जो वो इस दिन की थी किसने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट तट पर, ठीक है। तो दिसंबर 1929 में, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि 26 जनवरी फिर कैसे आया, तो इसके बाद जो वो डिसाइड किया गया दिसंबर नाइनटीन ट्वेंटी नाइन के बाद जो वो डिसाइड किया गया कि हम लोग जो वो 26 जनवरी 1930 को जो वो हम लोग जो वो गणतंत्र, सॉरी गणतंत्र नहीं, पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में जो वो मनाएँगे। तो उसी के बाद जो वो हमारे देश में जो हर साल एक दिवस जो वो मनाया जाता था, तो उसी दिन को जो वो याद रखने के लिए जब हम लोग हम लोगों ने डिसाइड किया कि हम लोग जो वो अपने संविधान को जो वो लागू करेंगे, हम लोग जो वो सोवरेन कंट्री छब्बीस जनवरी को ही बनेंगे, ठीक है। तो छब्बीस जनवरी नाइनटीन फोर्टी नाइन को तो बनकर तैयार हो गया, लेकिन छब्बीस जनवरी, ठीक है, छब्बीस नवंबर 1949 को तैयार हो गया, छब्बीस जनवरी 1950 को जो वो हमारा संविधान जो वो लागू किया गया, तो इसी दिन से हमारा जो देश है वो रिपब्लिक बन गया, ठीक है। तो आ, तो ये थी छोटी छोटी सी हिस्ट्री, तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन को स्टार्ट करेंगे और इसको जो वो कंप्लीट करेंगे। आपने जो वो कोई कॉपी पर ड्रॉ नहीं करना है, आपने जो वो सिर्फ अपनी बुक में ही ड्रॉ करना है। आप, आपको आज ज़्यादा जो वो होमवर्क नहीं होगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कल जो वो हमने पैटर्न के बारे में देख लिया था, कैसे कैसे पैटर्न हो सकते हैं, तो जो वो आपने बस वही जो वो यहाँ पे अप्लाई करना है, ठीक है। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, write the letter J K L in the box so that no letter comes twice in any time. तो ये बोल रहा है कि आपने जो वो क्या करना है, देखिए ये जो है ऐसे मैंने लाइन्स लगाई, ये जो वो हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये जो वो रोज होती है, और अगर मैं वर्टिकल लाइन बनाऊं तो इनको जो वो कॉलम बोलते हैं, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि या तो आप रोज में देखिए या तो आप कॉलम में देखिए, इसमें जो वो आप अगर जे के एल लिख देंगे तो आपका वो जो जे के एल है वो जो वो दिखना चाहिए सभी रो और कॉलम में लाइन वाइज, ठीक है, लेकिन रिपीट ना हो कोई, जैसे के के ना आए, ठीक है। तो ऐसे जो वो हमने कल भी जो वो डिस्कस किया था कि अगर आप ऐसे एक बार लिख लेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे लिख लिया, देखो जे के एल, फिर जो वो आपने ये जो जे है ये तो फर्स्ट नंबर से स्टार्ट किया, अब जो वो सेकंड नंबर से इसको स्टार्ट किए, तो यहाँ पे मैंने जे लिख लिया, फिर के जे के एल ही लिखना है बस सीक्वेंस में। तो अब अब हमने सेकंड नंबर से स्टार्ट किया तो जे के एल बच गया, उसको पहले में चिपका दो यहाँ पे, ठीक है, जे के एल। अब जो वो जे यहाँ पे था, फिर आपने यहाँ पे लिखा, ठीक है, अब आप लास्ट में लिख लो जे, ठीक है, जे आपने यहाँ पे लिख लिया, अब आप के यहाँ पे लिखेंगे और या एल यहाँ पे लिखेंगे। तो जैसे ही ऐसे हमने लिखा तो ऐसे हमने हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे जो हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। देखिए जे के एल, एल जे के, के एल जे, अगर आप नीचे की तरफ देखें तब भी जे एल के कोई भी रिपीट नहीं होना चाहिए, के जे एल, एल के जे, तो इसका मतलब है ये जो पैटर्न हमने कंप्लीट कर लिया। देखिए कितना इंटरेस्टिंग था, तो ये आपको पता होना चाहिए कैसे जो हमने इसको किया। सबसे पहले जे जे के एल से स्टार्ट करना है, जे सबसे पहले फर्स्ट फर्स्ट जो बॉक्स है हमारा, ठीक है, तो उस वहाँ से हमने स्टार्ट किया, ठीक है। फिर जो वो सेकंड रो से स्टार्ट किया सेकंड बॉक्स से, फिर जो वो थर्ड रो थर्ड बॉक्स से स्टार्ट किया, ठीक है। तो ऐसे आपने इसको याद रखना है। इसका आप जो वो पहले इस वीडियो को पूरा देखिए, उसके बाद जब आप अपनी कॉपी पर जो वो अच्छे से, सॉरी कॉपी पर नहीं, बुक में जो वो अच्छे से साथ साथ में ना करें, पहले इसको समझ लें, फिर जो वो आप अगर आप खुद जो वो कॉपी पर कच्ची पेंसिल से जो वो करेंगे तब जो वो आपको अच्छे से समझ आएगा। पहले जो वीडियो को पूरा देखिए, फिर खुद अपने दिमाग से खुद कीजिए। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यस देखिए यहाँ पे लिखा है कि use number one to nine and the rule that the number on each line add up to fifteen. ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें बोला कि आप जो वो एक से लेकर के नाइन तक जो वो यूज कर सकते हैं नंबर, ठीक है। लेकिन इसने बोला कि एड अप टू फिफ्टीन, ये वही क्वेश्चन है। अभी तो आप फोर्थ क्लास में हैं, अगर आप फिफ्थ क्लास में जाएँगे तो वहाँ पे मैथ्स मैजिक में जो आप पढ़ेंगे magic square के बारे में, कुछ इस, उस तरह से ही ये magic square है, क्योंकि ये स्क्वायर ये देखिए थ्री रोज है, थ्री कॉलम है, थ्री थ्री जो नाइन, नाइन जो वो यहाँ पे टोटल ये जो सर्कल है बीच में। तो यहाँ पे आपने नंबर भरने हैं, नंबर भरने हैं कौन कौन से, एक से लेकर के नाइन तक, वन टू नाइन जो वो नंबर भरने हैं। बस बात यह है कि इन लाइंस को कॉलम वाइज या चाहे रो वाइज देखें तो प्लस करके जो वो फिफ्टीन आना चाहिए, ऐसा ही बोल रहा है। प्लस करके कितना आना चाहिए, फिफ्टीन आना चाहिए। देखिए यहाँ पे फिफ्टीन भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं कि कैसे जो वो फिफ्टीन बनाए हम लोग। और इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक से लेकर के नाइन तक जब काउंट करेंगे तो मतलब कि नाइन नंबर है हमारे पास, और यहाँ पे टोटल नाइन ही हमारे पास बॉक्सेस भी है, मतलब कि एक से लेकर के नाइन तक सभी नंबर जो वो आने चाहिए इनमें, ठीक है, सभी नंबर जो वो आने चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो वो कैसे करना है, सबसे पहले तो वन को मैं लिखूंगा कहीं पर, जैसे मैंने जो वो यहाँ पे वन लिख लिया, सबसे पहले बॉक्स में मैंने वन लिख लिया, ठीक है। अब जो मैं पहले डायगोनल को फिल कर लेता हूँ, इसको बोलते हैं डायगोनल, ठीक है। वन के बाद जो वो अगर मैं यहाँ पे वन लास्ट से शुरुआत करते हैं नाइन, चलिए मैं यहाँ पे जो वो सेवन फिल कर देता हूँ, जैसे यहाँ पे मैंने सेवन रख दिया, ठीक है। से सेवन और वन हो गया एट, तो एट में क्या प्लस करें, ठीक है, एट में क्या प्लस करें कि जो वो फिफ्टीन हो जाए, तो सॉरी यहाँ पे सेवन है, एट, एट में क्या प्लस करें कि फिफ्टीन हो जाए, तो यहाँ पे जो वो हम लोग आ, हाँ सॉरी यहाँ पे मैं गड़बड़ कर रहा हूँ, यहाँ पे डायगोनल में जो वो नहीं करना है, ठीक है। डायगोनल में क्योंकि लाइन ही नहीं नहीं लगी है, मैं जो वो डायगोनल को भी कर रहा था, डायगोनल नहीं करना है, ठीक है। आपने जो वो जैसे लाइन लगी है वैसे करना है, जैसे ऐसे ऐसे और ऐसे नीचे की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे डायगोनल नहीं देखना है यहाँ पे, तो ये अच्छी बात है, ईजी हो गया थोड़ा सा, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे वन पुट कर दिया, मान लो इसके अंदर वन पुट कर लिया, तो यहाँ जैसे मैंने सेवन रख लिया, ठीक है, यहाँ मैं मैंने सेवन रख लिया, यहाँ पे मैंने सिक्स रख लिया और यहाँ पे मैंने फाइव रख लिया, ठीक है। आप जो आपका कोई पैटर्न जो वो आपका नंबर जो वो अलग अलग हो सकते हैं, बस आपका जो वो जैसे जैसे लाइन लगी है वहाँ पे जो प्लस करके जो वो अपना आपका फिफ्टीन आना चाहिए बस, ठीक है। अब देखिए सेवन और फाइव होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व में क्या प्लस करने की फिफ्टीन आ जाए तो थ्री प्लस करना पड़ेगा, थ्री मैंने यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। यहाँ पे वन है, यहाँ पे सिक्स है, सेवन बन रहा है, तो सेवन में क्या प्लस करने की फिफ्टीन आ जाए तो एट प्लस करिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए फाइव और वन है, सिक्स बन रहा है, सिक्स में क्या प्लस करने की फिफ्टीन आ जाए, नाइन प्लस करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो नंबर है तो तीसरा नंबर निकल जाएगा, फिफ्टीन में से माइनस करिए, एट और थ्री होता है इलेवन, इलेवन में फोर प्लस करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। अब एक नंबर बचा हमारे पास यहाँ पे, नाइन और फोर कितना होता है, थर्टीन होता है। थर्टीन में क्या प्लस करें तो टू प्लस करना है तो फिफ्टीन आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से आपने फिल करना है, हो सकता है आपका जो पैटर्न अलग सा हो, ठीक है। लेकिन देखिए पाँच और तीन होते हैं आठ, आठ और सात होते हैं पंद्रह, एट और सेवन होते हैं फिफ्टीन, मतलब कि जैसे लाइन वाइज तो आप चेक कर सकते हैं फिफ्टीन ही बन रहा है, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। इसको जो बाद में आप कॉपी पर अच्छे से फिल करिए और कोशिश करिए कि आप जो वो एक दो पैटर्न जो वो ऐसे और बना सको, जब प्लस करके जो वो ट्वेल्व सॉरी ट्वेल्व नहीं फिफ्टीन आ जाए, ठीक है। हो सकता है नंबर जो थोड़ी चेंज हो जाए, पाँच, पाँच जो वो यहाँ पे आप लिखें तो ऐसे हो सकता है, ठीक है। ओके नेक्स्ट देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था वैसे। नेक्स्ट देखिए, use the number one two six to make your own magic triangle. तो इसने बोला कि आपने जो magic triangle बनानी है और यहाँ पे इसने बोला कि must add up to nine. आपने जो वो वन से लेकर के सिक्स तक नंबर जो वो यहाँ पे यूज़ करना है। फिर इसने बोला कि आपका जो ऐड बनना चाहिए, ठीक है, तीन साइड है इसमें, तो तीनों में जो लाइन दिख रही है उनको जो प्लस करके नाइन बनना चाहिए। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो मैं पहले वन टू थ्री जैसे नाइन तक, नाइन बनना चाहिए तो वन से सिक्स तक, मतलब कि यहाँ पे one two three four five, one two three four five six, six है टोटल यहाँ पे बॉक्सेस सॉरी सर्कल, तो सिक्स ही जो वो नंबर भी है हमारे पास। तो मैंने जो वो यहाँ पे देखिए वन लिख लिया, या जैसे मैं टू लिख लेता हूँ, यहाँ पे मैंने थ्री लिख लिया, बस कंप्लीट हो गया। देखिए थ्री और वन होता है फोर, फोर में आ, क्या प्लस करें कि नाइन हो जाए तो फाइव प्लस करना पड़ेगा। अब थ्री और टू होता है फाइव, फाइव में क्या प्लस करें कि नाइन हो जाए, फोर प्लस करें तो टू और वन होता है थ्री, थ्री में क्या प्लस करें सिक्स प्लस करें तभी तो नाइन होगा। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। देखिए तो कुछ इस तरह से ही आपने बुक में जो अच्छे से कच्ची पेंसिल में फिल करना है, हो सकता है आपका जो पैटर्न अलग हो, तो ऐसे भी जो कोशिश करिए कि अलग बनाने की। ओके मैं चेक करूंगा आपका कि कैसे जो आपने किए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, use the rule complete this number towers, the number on top of tower represent its height. तो ये बोल रहा है कि जो भी टावर का जो टॉप नंबर होगा वो जो इसकी हाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो आपने जो वो यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो, दोनों को कंप्लीट करना है। देखिए ये तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखिए यहाँ पे दो बॉक्सेज है, एट और टेन, इन दोनों को प्लस करके ऊपर वाले बॉक्स में लिखना है बस। टेन और एट होता है एटीन, तो एटीन यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक लिखा हुआ है, जैसे सिक्सटीन और टेन होता है ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे पहले से ही फिल है। थर्टी और सिक्सटीन कितना होता है, शायद फोर्टी सिक्स होता है, तो फोर्टी सिक्स मैंने यहाँ पे लिख दिया। तो इसको आप खुद ही कंप्लीट करिए, इन दोनों को प्लस करके जो वो ऊपर चिपका दो, ऊपर लिख लो, फिर इन दोनों को जो भी आएगा इनको जो आप ऊपर लिख लो, फिर लास्ट में जो आएगा वो उसकी हाइट होगी। वैसे ही आपने जो यहाँ पे भी करना है, जैसे एक मैं कर देता हूँ, फोर और फाइव लिखा है तो यहाँ पे नाइन आ जाएगा, फोर और फाइव नाइन होता है, यहाँ पे सिक्स है, फाइव और सिक्स कितना होता है इलेवन होता है, तो इलेवन यहाँ पे लिख लें। तो ऐसे ही आपने ऐसे ऐसे करते करते ऊपर इसकी हाइट तक पहुँचना है, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है अभी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, आपने बुक में ही फिल करना है, इसलिए जो वो पूरी एक्सरसाइज ही कंप्लीट करते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं वैसे। तो find the tower of maximum having maximum height, तो जो भी मैक्सिमम हाइट होगी वो जो आपने लिखना है कि जैसे यहाँ पे अगर मान लो फिफ्टी आ गया, यहाँ पे मान लो सिक्सटी आ गया, तो सिक्सटी आपका मैक्सिमम है तो सिक्सटी यहाँ पे लिखें, ठीक है, और साथ में सेकंड भी लिखें। नेक्स्ट देखिए question number five, try to make such a pattern with five number in order, does it does the sum Does the sum grow by five each time. तो ये बोला है कि आप जो एक पैटर्न लिखिए यहाँ पे कि उनका सम जो वो पाँच जो वो बढ़ना चाहिए। जैसे हमने जो कल भी किया था, जैसे वन टू थ्री फोर तक किया था, इन सबको प्लस करके जो वो टेन आ रहा था। फिर जो वो हमने टू से स्टार्ट किया, two two three four five, इनको प्लस करके जो वो फोर्टीन आ रहा था। फिर जो वो थ्री से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे जो वो एटीन आ जाएगा। यहाँ पे डिफरेंस देखिए टेन फोर्टीन में एटीन में फोर फोर का डिफरेंस है। वैसे आज हमने फाइव फाइव का डिफरेंस डाला है। तो इसको कैसे किया जाए, आपने आज नंबर जो वो पाँच तक कंप्लीट करना है, जैसे वन फिर टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव, इन सबको प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो पाँच चार नौ हो गया, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह मतलब फिफ्टीन हो गया। तो फिफ्टीन का मतलब यहाँ पे फिफ्टीन लिखिए। अब आपने टू से स्टार्ट करना है, देखिए टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो यहाँ पे इनको प्लस करेंगे तो मेरे ख्याल से यहाँ पे ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी आप चेक करिए ट्वेंटी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर टू से स्टार्ट कर लिया था, अब थ्री से स्टार्ट करें, three four five six seven, यहाँ पे जो वो फिर पाँच पाँच का डिफरेंस आएगा तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। आई होप आप समझ रहे होंगे, ठीक है, ट्वेंटी फाइव। फिर जो वो क्योंकि यहाँ से हम लोग माइनस कर रहे हैं, यहाँ पे वो लोग बढ़ा रहे हैं, ठीक है। फिर जो वो तीन से स्टार्ट कर दिया, अब फोर से करेंगे, फिर यहाँ पे फाइव से करेंगे, ऐसे ऐसे आप आगे तक चलेंगे, जैसे four five six seven eight आ जाएगा। फिर यहाँ पे फाइव सिक्स सेवन एट, यहाँ पे नाइन आ जाएगा, यहाँ पे अगर ट्वेंटी फाइव है थर्टी आ जाएगा, यहाँ पे थर्टी फाइव आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से आपने कंप्लीट करना था। आप इनको प्लस करके चेक कर सकते हैं कि सही है या गलत है, ठीक है। तो ऐसे ही आपने करना है। जब पाँच पाँच का डिफरेंस डालना हो तो पाँच तक नंबर लिखिए। फिर जो वो जब आपने रो को स्टार्ट करना है, फिर जो वो नेक्स्ट नंबर से स्टार्ट करिए, फिर जो वो एक एक नंबर बढ़ता जाएगा। देखिए इंटरेस्टिंग बात क्या है यहाँ पे, इंटरेस्टिंग बात यह है कि देखिए one two three four five, two three four five six, three four five six seven, four five six seven eight, five six seven eight nine और फिफ्टीन ट्वेंटी पाँच पाँच का डिफरेंस है। अगर वैसे आगे की तरफ चलें रो वाइज तो one two three four five, two three four five six, three four five six seven, four five six seven eight nine, sorry five six seven eight nine. तो ये जो वो यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात थी। एक और क्वेश्चन, अच्छा लास्ट ही क्वेश्चन है शायद, एक मिनट में चेक करता हूँ। हाँ लास्ट ही क्वेश्चन है। तो इसी के साथ हमारी जो थर्टीन पॉइंट वन है वो जो वो कंप्लीट होती है। नेक्स्ट हम लोग जो वो नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग थर्टीन पॉइंट टू की, ठीक है। शायद थर्टीन पॉइंट टू जो वो यहाँ पे नहीं है, अच्छा थर्टीन पॉइंट वन ही थी यहाँ पे। तो हमारा ये चैप्टर भी जो वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, chapter number fourteen. Okay, thank you and have a nice day.